हेलो फ्रेंड्स, होली स्पेशल या फिर चाय के साथ कुछ ज़बरदस्त स्नैक्स खाना हो तो ये दो टाइप की बहुत ही ज़्यादा खस्ता और पतले पतले नमक पारे की रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें। बेहद आसान तरीके से मैंने छोटी छोटी टिप्स का ध्यान रखते हुए ज़बरदस्त नमकपारे बताए हैं, तो आप इसको दोनों टाइप के नमकपारे ट्राई करेंगे तो बहुत पसंद आने वाले हैं। चलिए बना लेते हैं, जिसको बनाने के लिए हमें दो अलग अलग डो लगाना है। तो दोनों के लिए हम सबसे पहले यहाँ पर एक कप के लगभग यहाँ लेना है रिफाइंड फ्लावर यानी मैदा। तो सबसे पहले हम Kalonji वाले नमकपारे बना रहे हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं चाय के साथ। और होली में मीठा मीठा तो खाया नहीं जाता, तो ये आप ज़रूर ट्राई करें। हाथों में एक छोटी टीस्पून Kalonji लेनी है एक Cup Maida के हिसाब से। ऐसे हाथों में रब करना है जैसे इसका बढ़िया सा फ्लेवर आ जाता है और इसमें इस तरीके से हमें डाल देना है। अब हमें क्या करना है, स्वादानुसार यहाँ नमक डाल लेना है, तो आप टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड कर लीजिए। उसके बाद आपको घी कैसा लेना है ये देख सकते हैं, ना पतला ना बहुत गाढ़ा, Semi Thick ऐसा घी लेना है। तो एक Cup Maida के हिसाब से दो छोटी टीस्पून आपको घी लेना है, क्योंकि आप घी का मेजरमेंट सही नहीं रखेंगे तो बहुत घी से वो बहुत ऑयली बनते हैं, बहुत बहुत कम घी से वो हार्ड बनते हैं। तो घी का मेजरमेंट आपको ध्यान रखना है। पहले एक चम्मच मैंने घी डाला था, अच्छे से मिलाया, उसके बाद मैंने दूसरा चम्मच घी डाला। तो आपको बिल्कुल ऐसी छोटी छोटी टिप्स को ध्यान में रखना है। आपके जो नमकपारे हैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट खस्ता बनेंगे। आप देख रहे हैं ना, ऐसे बाइंड होने लगे हैं, तो ये ऐसे आपका ये पता चलता है कि आपका जो मोया है ना बिल्कुल परफेक्ट है। अब आपको लेना है यहाँ पे Warm Water यानी गुनगुना वाटर, और बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा आपको पानी डालना है, बिल्कुल टाइट सा डो लगाना है। सख्त डो होता है ना पूड़ी वाला, उससे भी टाइट लगाना है, तभी जो नमकपारे एकदम खस्ता बनते हैं। तो इसको थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और आपको एकदम टाइट सा डो लगा लेना है। आप देखोगे ना, आपको नीट करते भी नहीं बनेगा, इतना टाइट होना चाहिए। तो पहले चलिए बढ़िया सा एक टाइट सा डो लगा लेते हैं, फिर हम मैं आपको दिखाती हूँ। ये देख सकते हैं बहुत ही हार्ड डो बन के तैयार हुआ है। तो जब आप, अब आपको अगर नीट नहीं करते बनता ना, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, इस तरीके से पहले तो आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे, तब तो वो बहुत ही अच्छे सेट हो जाएगा। अब दूसरा डो बना लेते हैं जो हम बना रहे हैं अजवाइन वाला नमक पारा। तो एक कप इसमें भी हमको मैदा ले लेना है और एक छोटी टीस्पून अजवाइन को हाथों से उसे रब करना है और इस तरीके से डाल देने हैं। अब डालना है नमक, और नमक के साथ ही हमें इसमें डालना है घी। सेम प्रोसेस है जैसे उसमें बताया था, सेम इसमें भी वैसा ही करना है। तो दोनों में ही सेम चीज़ें लेनी है, इसको अच्छे से मिक्स करते हुए बढ़िया सा डो बना लेना है। इसमें भी मैंने दो चम्मच घी लिया, आप देख लीजिए। ये नहीं है कि मैं सब दिखा रही हूँ कि हमने ज़्यादा या कम डाला है। तो इसको अच्छे से नीट कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये भी अच्छे से बन के हमारा तैयार हो गया है। इसको भी हमें थर्टी मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है। थर्टी मिनट बाद हम बनाना चालू करेंगे।
अभी आधे घंटे हो गए हैं तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे Kalonji वाला डो लिया है, उसको अच्छे से एक बार और नीट कर लेंगे। उससे क्या होगा ना, अच्छी सॉफ्टनेस आ जाएगी। अब इसमें मैंने क्या किया है, इसके दो इक्वल पार्ट किया है, ठीक है। एक कप लिया था, इसके दो इक्वल पार्ट कर लिया है और एक पार्ट मैं ऐसे रख दूँगी। एक पार्ट को हमें लेना है, अच्छा सा हमें इसको रोल करना है, रोल पतला करना है। तो जो अब मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, जो Kalonji वाले नमकपारे हैं ना, उसको मैं काजू का शेप देने वाली हूँ। तो अब जो काजू का शेप लोग देते हैं उसको थोड़ा मोटा रखते हैं, ठीक है, तो वो बिल्कुल काजू जैसे मोटे मोटे दिखते हैं। बट मैं बिल्कुल अलग बना रही हूँ शेप, तो मैं काजू वाला ही दूंगी, लेकिन मैं बिल्कुल पतले पतले नमकपारे बना रही हूँ, क्योंकि बहुत ही खस्ता बनेंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो आप ये देख सकते हैं हल्की सी मोटी है ये, बहुत ज़्यादा नहीं, इतना मोटा आपको रखना है। और बस ऐसा एक कुकी कटर लेना है या फिर कोई भी ढक्कन ले सकते हैं, जैसे कोई भी जैसे कोई बॉटल होती है ना छोटी छोटी, उनकी ऐसे ढक्कन ले सकते हो। इस तरीके से आप चांद के शेप के नमकपारे कट कर सकते हैं। तो मैंने बिल्कुल पतला पतला किया है, पतले डो से किया है। आप जैसे मसाला काजू बनता है उस तरीके से भी मोटा मोटा बना सकते हैं, थिक बेल कर। तो ये देखिए इस तरीके से चांद जैसे मैंने नमकपारे बिल्कुल पतले पतले बना के तैयार करे हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। चलिए इस तरीके से सारे नमकपारे बना के मैंने तैयार कर लिया है। तो Kalonji वाला तो कंप्लीट हो गया। अब बनाते हैं हम अजवाइन वाला। तो ये अजवाइन वाले के भी हमें दो पार्ट कर लेने हैं, सेम प्रोसेस रिपीट करना है, बट इसको बनाने का तरीका थोड़ा अलग। इसको मैं बिल्कुल पतला बेलने वाली हूँ, बिल्कुल भी पतला, क्योंकि ये देखिए अब इसमें चौके में तो बेल नहीं पा रही थी, जितना मैं बेल पा रही थी उतना बेल लिया। अब चौके को हटा देंगे, इसको अच्छे से प्लेटफॉर्म को साफ कपड़े से क्लीन कर लेंगे, बिल्कुल बढ़िया से क्लीन कर लीजिए, कहीं भी कोई भी गंदगी नहीं होनी चाहिए। बस इसको रखना है और अच्छे से इसको बिल्कुल पतला बेलना है, इतना पतला बेलना है कि बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। तो मैं इतना पतला ही बेल पाई, मुझे लग रहा है अभी भी ये थोड़ा सा आ, मतलब मोटा लग रहा है मुझे, लेकिन इतना ठीक है। आप इससे भी पतला बेल सकते हैं। आप जितना पतला बेलेंगे ना उतने अच्छे से ये फूलेगा ऑयल में जाके, इस चीज़ का ध्यान रखें। तो इसमें मैंने कहीं हल्का सा पतला कहीं मोटा है, तो बिल्कुल पतला बेलना है इस तरीके से। और अब क्या करना है, बिल्कुल पतला पतला इस तरीके से मैं हमें कट कर लेना है, जैसे मैं कट कर रही हूँ। मुझे ना एकदम छोटे छोटे नमकपारे खाने बहुत पसंद हैं, तो मैंने इसे छोटा छोटा कट किया है। आपको जैसा भी शेप देना है आप वैसा दे सकते हैं। तो वो थोड़ा मोटा था काजू वाला, ये बिल्कुल पतला बनाया इसलिए मैंने इसको प्लेटफॉर्म में बेला। इस तरीके से आपको अच्छे से पहले कट कर लेना है। तो आप देख रहे हैं ना मैं कितना पतला पतला कट कर रही हूँ। तो ये नमकपारे खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं, एकदम पतले पतले रहते हैं और चाय के साथ खाना हो, होली में खाना हो तो बिल्कुल पतले पतले नमकपारे बन के तैयार है। और अब ये देखिए इसको निकालने से बिल्कुल भी डरिए मत, आराम से आप चाकू इस तरीके से करते जाओगे ना पूरे नमकपारे आसानी से निकल जाते हैं। तो इस तरीके से आप चाकू करते जाइए और पूरा बहुत ही अच्छे से निकल जाएगा। अब ये निकल गया, इसको एक प्लेट में हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं।
मैं आगे आपको बताऊंगी कि कितने खस्ता बने हैं। आप उनकी आवाज़ सुनिएगा तो आपको समझ में आएगा। तो ये दोनों टाइप के बन के तैयार हैं। अब मैंने क्या किया था, लो फ्लेम में ऑयल को गर्म होने रख दिया था। तेल आपका मीडियम हॉट होना चाहिए, ये चीज़ ध्यान रखें। देखिए आपने डाल के देखा ना, हल्के हल्के बबल बन रहे हैं और ऊपर नहीं आ रहा है, इसका मतलब ये मीडियम हॉट है। अब आपको फ्लेम मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम में ही आपको इसको अच्छे से डालते जाना है नमक पारों को और फ्राई करना है। हाई फ्लेम में बहुत करोगे ना तो ये क्या होगा, ऊपर से तो बहुत ही ज़्यादा ये रेड हो जाएंगे, अंदर से मतलब कच्चे भी रहेंगे और, और खस्ता भी नहीं बनेंगे। तो आपको क्या करना, आप देखिए आप जैसे ही डालोगे ना ये अपने आप धीरे धीरे खुल जाएंगे पूरे। तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, अच्छे से डालकर इसको बस चलाते रहिएगा, जैसे इवनली कलर आ जाए पूरे में। और अभी आप देख सकते हैं मैंने इसको मीडियम फ्लेम में अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लिया है। गोल्डन कलर आ गया है, इसको बढ़िया सा स्ट्रेन कर लेते हैं, सारा ऑयल अच्छे से निकाल देते हैं। ये छोटी छोटी टिप्स है कि आपको इसको मीडियम हॉट ऑयल में फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा गर्म तेल नहीं होना चाहिए, ये चीज़ का ध्यान रखें। अब मैंने क्या किया था, गैस बंद कर दिया था क्योंकि तेल गर्म था ना, तो गैस बंद करके मैंने डाला और इसको डालेंगे आप देखेंगे ना तब भी ये गर्म ही था। देखिए अब ऊपर ये फ्लोट करना स्टार्ट होने लगा, अच्छे से फूलने लग जाते हैं पतले वाले नमकपारे। देखिए कितने अच्छे से फूल गए हैं, ऊपर आ गए हैं। तो बस इनको भी उस तरीके से हमें फ्राई कर लेना है और इस तरीके से हमें निकाल लेना है। बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होगा। और बस आपको दो तीन चीज़ों का ही ध्यान रखना है कि आप इसको मीडियम हॉट ऑयल में फ्राई करेंगे और मीडियम फ्लेम में करेंगे, ठीक है। क्योंकि आप जब डालते हो ना तो ये देखो, देखिए आपने आवाज़ कितनी ज़्यादा कुरकुरी और कितना क्रिस्पी बना है, कितना खस्ता बन के तैयार हुआ है। तो आप इस तरीके से बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आने वाला है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। दोनों ही नमकपारे अपने अपने जगह बहुत खस्ता, बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हुए हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट टिप्स कि इनको आपको एक घंटे के लिए ठंडा करना है, क्योंकि आप ठंडा नहीं करोगे ना तो ये उतने अच्छे और टेस्टी नहीं लगेंगे। तो ये कभी भी नमकपारे आप बनाएंगे जितना अच्छे से ठंडा कर लेंगे ना उतना बढ़िया उनका टेस्ट बढ़ता जाता है। तो ये जैसे ही जैसे ठंडे होते जाएंगे ना, आप अगले दिन खाओगे ना तो उसका आपको ज़्यादा टेस्ट लगेगा। तो आप ज़रूर ट्राई करें, पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, मेरे पेज से देखें मेरे पेज को फॉलो करें, लाइक करें। और तब तक के लिए bye, thanks for watching my video.